बंदू, आज हम लोग आ गए हैं सिकिम, सिकिम में एक जगह है, जिस जगह का नाम है रावंगला, एक छोटा सा टाउन है रावंगला, वहीं पर एक बिशाल काय बुद्धि प्रतिमा है, जो मैं आपको दिखाऊंगा, यह देखिए, यहां का परीवेज देखिए, कितना पथर को तरास के, पथर को काट के किस तरह से, पहार को काट के किस तरह से, सबरस्ता और हर चीज बनाए गिया है, बहुत ही खुबसूरत यह जगह है, और दूर में आप देखिए, यह बुद्धि प्रतिमा, यह देखिए, और यह प्रतिमा जो है, बादल से ठक चुका है, पूरा से और हम लोग चलेंगे फिर आगे अब लोग को दिखाने के लिए चलिए चलते हैं बिशाल का है बुद्धर प्रतिमा सिकीम राव अंगला चलिए ये देखे रस्ता ये रस्ता से हम लोग नीचे उतर रहे हैं कितना खुबसुरत हर पत्थर को काट के तरास के ये सु अंदर जयगा बनाया किया है बिशाल जयगा है ये देखे ये देखे खुबसुरत ये सीरी बना हुआ सामने बिशाल का अब उद्धर प्रतिमा गौतम बुद्ध्य सिधार्थ उनका बिशाल का अब प्रतिमा एक दिस्ट्रांथ है यहां आप आने से आपको इस जगा महों लेगा संपुन्ता से और आप को इच्छा नहीं करेगा ये जगा छोड़ के कहीं जाए देखे किस तरह से ये देखिए पेर पौदा लगा हुआ है पहार काट काट के किस तरह से सब बनाएगे देखिए देखिए हम लोग अग्रसर हो रहे हैं विशल का एक बुद्धर प्रतिमा का तरब ये खुटपात ये रस्ता सीरी बनाए गिया है और हलका म्यूजिक चल रहा है साइथ ये जो म्यूजिक है इसका भासा तो मुझे पता नहीं है किस भासा में सायद कोई बुद्धिस्ट लैंग्विज में ये मुजिक बज रहा है चारो तरफ स्पीकर लगा हुआ है धीमी गती से ये मुजिक एक अपरूप द्रिश्च यहां त्यार किया है ये देखिए धीरे-धीरे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं ये देखिए बिशाल काय ये खुब्सूरत दरस्ता बना हुआ है ये देखिए फूल का गाच से सुसज्जित है ये पूरा जाएगा देखिए किस तरह से ये फूल यहां का लोकल फूल है ये ना मुझे पता नहीं है लेकिन इसका सुगन्त बहुत ही खुब्सूरत और ये दोनों तरफ से देखिए किस तरह से ये ज्हाओ गाठ जो है पहारी गाच से सुसज्जित किया गया इस पूरा जेगा को ये देखिए विशाल काय बुद्ध प्रतिमा दर्शन कीजी आप लोग ये देखिए दोनों तरफ गाच पहारी गाच और फूल से सुसज्जित किया गया है ये देखिए विशाल काय बुद्ध प्रतिमा